गुद्द मरिंग्ड इज हैं स्थिटू जिया, तो आज हम प्रांसलेशन में वर्फ सैड सि़िय में वर्फ सैड सनला को याद कर लिए न, तो now let's move forward, verb set 2, आज हम क्या learn करेंगे, verb set 2, आपको साब के साथ मेरे साथ learn करना है, okay, first defend, d-e-f-e-n-d, defend, रक्षा करना, d-e-f-e-n-d, defend, रक्षा करना, रक्षा करना मतलब किसी को पचाना, जैसे आपकी मम्नी, आपकी क्या करती है, रक्षा करती है न, to defend means रक्षा करना, second, determine, determine means निक्षे करना, या फिर कोई चीद निधारित करना, decide करना, determine, d-e-t-e-r-m-i-n है, determine नहीं होता यह, determine, determine, निक्षे करना, determine, निक्षे करना, next, differ, differ, alug होना, differ, alug होना, d-i-r-f-e-r, differ means, alug होना, अलग होने का मतलब जिससे आपने सुनाए नहीं पर डिफरेंट डिफरेंट मतलब क्या होता है अलग उसी से यह वर्ब बनी है डिफर डिफर मीज अलग होना अलग होने का मतलब अलग अलग होना जिसे डिफरेंट थिंक्स होती है अलग चीज़ें होती है इस तरह किसे डिफ आप पर बाद पर नश्चे से जब्सक्रでも जिसे बी निवह सब्सक्रिक्स कीजिए मतलब सब मिलकर उसको उसके ऊपर विचार कीजिए दिसकर पाद शीट करना डू मीज्कर कर avoided d o कोई भी काम हम करते हैं तो उसके लिए हम क्या लगा देते हैं do next drain d r a i n drain means बहना जैसे पानी बह जाता है जैसे sink block हो गई sink जो होती है वो block हो गई अगर जाम हो गई तो पानी क्या होगा बहन नहीं पाएगा तो drain means बहना d r a i n drain means बहना next draw draw means खीचना या फिर लेका चित्र बनाना लेकेड़् बनाने का मतलब कोई थो भी पिच्छण बनाना कोई उसका चित्र बनाना जैसे हम आप से कहते हैं line segment को druck कीजे line segment रौ कीजे या कोई line रौну मतलब उसका चित्र बनाना है उसको या फिर draw means खीचना भी होता है, किसी को तो से draw होती है ना, उनको हम क्या करते हैं, खीचते हैं, draw means खीचना या फिर रेकाचित्र बनाना, draw, खीचना, रेकाचित्र बनाना next, drink, drink means पीना, drink पीना, drink पीना, drink पीना, drink पीना next, eat, eat खाना, eat means खाना, next, encourage, encourage means प्रोसाहिद करना E-N-C-O-U-R-A-G-E Anchorage Anchorage means प्रोसाहित करना प्रोसाहित का मतलब होता है किसी को भड़ाबा देना हिम्मत देना Anchorage means प्रोसाहित करना Enjoy Enjoy means मजा करना Enjoy मजा करना E-N-J-O-Y Enjoy मजा करना Next Enter Enter means प्रवेश करना Enter प्रवेश करना जसे मैं भूम में Enter हुआ Enter means प्रवेश करना E-N-T-E-R Enter means प्रवेश करना या अंदर जाना Next Evaporate Evaporate means भाब बनकर उड़ जाना Evaporate E-V-A-P-O-R-A-T-E E-V-A-P-O-R-A-T-E Evaporate means भाब बनकर उड़ जाना जैसे पानी क्या होता है अगर हम पानी को गैस पर उवा ले तो पानी क्या हो जाता है भाब बनकर उड़ जाता है न Evaporate हो जाता है या जो नदियों का पानी होता है समुद्रों का पानी होता है तो उन पर सूरज की रोशनी परती है तो क्या होता है पानी दीरे दीरे एवैपरेट होता जाता है तो एवैपरेट मीज बहाब बनकर उड़ जाना Next Exchange Exchange means बदलना E-A-E-S-C-H-A-N-G-E Exchange एक्स्चेंज मीज बदलना बदलने का मतलब होता है वैसे चेंज मतलब बदलना होता है लेकिन exchange का मतलब होता है अदला बदली करना, जैसे मैंने तुम्हें पैंसल दे दी, तुमने मुझे रेजर दे दी, तो हमने अपनी चीज़े क्या कर ली, exchange क्या कर ली, exchange, exchange means अदला बदली करना या फिर बदलना, ओके, next, explain, explain means वर्णन करना, explain, वर्णन करना, मतलब होता है किसी बात को इस पस्ट रूप से बताना, कोई बात समझना, मतलब उसको विस्तार में बताना, इसमें बताना, विस्तार में, to explain means वर्णन करना, next, fall, fall means गिरना, F-A-L-L, fall, गिरना, feel, feel, महसूस करना, F-E-L-E-L, feel, महसूस करना, feel, महसूस करना, next, fill, fill means भर्णा, F-I-L-L, fill means महसूस, fill means भर्ना, fill, भर्ना, भर्ने का मतलब होता है, जैसे हम पानी, water bottles fill कर रहे हैं, fill, water bottles, what we are doing, we are filling, water bottles, means, fill means होता है, भर्ना, F-I-L-L, fill, भर्ना, next, filter, filter means छानना, filter, छानना, F-I-L-L, filter, filter, F-I-L-T-E-R, filter means छानना, filter, छानना, जैसे हम पानी को छानते हैं, उसकी गंदकी को हटाते हैं, filter means छानना, next, finish, finish means समाप्त करना, finish, समाप्त करना, जैसे हम अपना homework finish कर लेते हैं, finish means समाप्त करना, next, float, float means तैरना, float, तैरना, F-L-O-A-T, float, तैरना, next, flow, flow means बहना, बहना, F-L-O-W, flow, flow means बहना, और अब भी हमने इससे पहले एक वर पड़ी थी, flow, drain, drain means बहना, D-R-A-I-N, drain means बहना, next, fly, fly means उडना, F-L-Y, fly, fly means उडना, चिड़ियां आस्मान में क्या करती हैं, fly, उडना, next, follow, follow means बहना, किसी का हम पीछा करते हैं, या हम किसी के rules को follow करते हैं, मतलब मानना, follow means मानना भी होता है, और पीछा करना भी होता है, F-O-L-L-O-W, follow, follow means बहना, next, form, form means आकार देना, कसी चीज को shape देना किसी चीज को क्या देना shape देना तो उसके लिए verb क्या use होती है form form आकार देना next fulfill fulfill means पूरा करना f u l f i l जैसे पापा आपकी जवटो को क्या करते है fulfill करते है पूरा करते है fulfill means पूरा करना next get get means पाना जैसे हम कोई चीज पाते हैं या हमें कोई चीज मिलती है तो उसके लिए हम get का use करते हैं get पाना, get means पाना, next get in, get in means छड़ना, जैसे हम सीड़ियां छड़ते हैं तो हम क्या करने हैं get in या फिर हम bus में छड़ते हैं तो bus या train में हम छड़ते हैं तो क्या लगाते हैं get in get in फिर अंदर छड़ना get off get off means उतरना बहार निकलना next get up get up means उठना अब ये तीनों वर्ब आपको get in get off confuse कर सकती है तो इनका मतलब अंदर जाना अंदर जाना मतलब छड़ना bus में हम अंदर जाते हैं तो क्या करते हैं छड़ते हैं और get off means off बहार आना जब हम bus से उतरते हैं तो उतरते हैं get in means छड़ना get off means उतरना and get up means उठना सुब्ह हम उठते हैं उसके लिए क्या वर्ब यून करते हैं गेट अप, next, give, giving means देना, give means देना, जैसे हम किसी को कुछ भी देते हैं, give means देना, g-i-v-e, give, देना, next, go, go means जाना, कहीं भी जाते हैं, जैसे I go to market, मैं market जाता हूं, grow means जाना grow, grow means भढ़ना भढ़ना मतलब बढ़े होना तो से plants grow करते हैं हम grow होते हैं grow means भढ़ना grow, grow, भढ़ना next guard guard means रखवाली करना रखवाली करना तो से guard होते हैं जो हमारे घर की क्या करते हैं रखवाली करते हैं guard means रखवाली करना यह dogs हमारे घर को हमारे घर की रखवाली करते हैं तो dogs हमारे घर को क्या करते हैं guard करते हैं guard means रखवाली करना guard means रखवाली करना next have have means रखना here here means सुनना here means सुनना next heat heat means गरम करना जैसे हम किसी चिसको गरम करते हैं या गर्मी देते हैं, तो गर्मी देना या फिक गर्म करना, heat, heat means गर्म करना. Next, help, help means मदद करना, help means मदद करना, हम किसी की मदद करते हैं, तो यह हम क्या बोलते हैं? help, help means मदद करना आगे बढ़ते हैं hide hide means छिपाना, hide means छिपाना, h-i-d-e hide, hide means छिपाना, जैसे हम कुछ बीचे छिपाते हैं किसी से दुपकाते हैं hide means छिपाना next, hunt hunt means शिकार करना जैसे जो शिकारी होता है वो जानवरों का क्या करता है शिकार करता है, शिकार मीज़, शिकार करना, हंट, ह-u-n-t, हंट मीज़, शिकार करना, नेक्स्ट, जोइन, जोइन मीज़, शामिल करना, जोइन मीज़, शामिल करना, या फिर शामिल होना, जैसे हम कोई भी गुरुप जोइन करते हैं, या कोई भी पार्टी जोइन करी हमने तो join means शामिल करना J-O-I-N Join, शामिल, करना Next, jump Jump means खूदना Jump, खूदना J-U-M-P Jump, खूदना Next, keep Keep means रखना Keep, रखना तोसे हम कहते हैं ना अपनी चीजों को सही जग़ों पर रखो Means अपनी जग़ों को अपनी चीजों को Keep means रखना Keep means रखना Next, kill Kill means मारना K-I-L-L Kill, kill means मारना Kill मतलब होता है मारना जब हम किसी को जान से मार देते हैं मतलब बिल्कुली खतम कर देते हैं Kill means मारना Next, no No means जानना K-N-O-W No means जानना Next, laugh Laugh means हसना Laugh, हसना L-A-U-G-H Laugh, laugh means हसना Okay Next, lean out Lean out means बाहर की ओर जुकना Next, learn Learn, learn means याद करना L-E-A-R-N Learn, learn means याद करना जैसे आपको अभी क्या करना है Verb set to learn करना है Learn करना है मतलब याद करना है Next, leave Leave means छोड़ना Leave, छोड़ना जैसे मैंने अपना काम छोड़ दिया मैंने अपना काम लीव कर दिया Leave means छोड़ना Next, like L-I-K-E Like means पसंद करना पसंद करना है जैसे कोई चीज हमें अच्छी लगती है बहुत अच्छी लगती है Like, like means पसंद करना Like, पसंद करना ओके तो आप सभी को वर्फसाइट टू की सारी वर्फ समझ में आ गई ना अब आपका होंबक है कि आपको घर से घर पर वर्फसाइट टू लर्ण करना है और अपनी प्रांसलेशन की नोट्बूक में सुन्दर सुन्दर राइटिंग में कैसी राइटिंग में? सुन्दर राइटिंग में और लर्ण करकर आपको अपनी प्रांसलेशन नोट्बूक में वर्फसाइट टू नोट करना है एक बात ध्यान रागनी है कि आपको याद करकर ही लिखना है यह नहीं कि आप जस्ट फाइल खोलें अपनी और लिखना चालू कर दें या वीडियो में से लिखना आप चालू कर दें आपको ऐसा नहीं करना है ओके अबरीवन सब मेरी बात मानेंगे ना